हेलो एवरीवन, आज हम class 11th subject business studies व्यवसाय अध्ययन के चैप्टर सेकंड व्यवसायिक संगठन के प्रारूप को समझेंगे। और इसके अंतर्गत हमने जो आज का टॉपिक लिया है वो है हमारा एकाकी व्यापार का अर्थ व विशेषताएँ। एकाकी व्यापार का अर्थ समझने के पहले हम व्यावसायिक संगठन के प्रारूप को समझ लेते हैं। व्यावसायिक संगठन के अनेक प्रारूप हैं, जिसका एक पार्ट है एकाकी व्यापार। तो व्यावसायिक संगठन के प्रारूप कौन-कौन से हो सकते हैं? व्यावसायिक संगठन के प्रारूप हैं एकाकी व्यापार, साझेदारी, संयुक्त हिंदू परिवार, सहकारी समितियां, कंपनी। ये सब किसके प्रारूप हैं? एकाकी व्यापार, जिसको हम इस चैप्टर में पूरा अच्छे से समझेंगे। तो पहला जो हमने टॉपिक लिया है वह है एकाकी व्यापार का अर्थ व विशेषताएं। नाम से ही स्पष्ट हो रहा है एकाकी, एकाकी मतलब एक, मीन्स आप जो व्यापार देखेंगे आज, उस व्यापार में सिर्फ कितने पर्सन्स इन्वॉल्व हैं, सिर्फ कितने व्यक्ति शामिल हैं, एक व्यक्ति। एक व्यक्ति मीन्स एकाकी व्यापार। अब अर्थ के थ्रू हम समझ लेते हैं। एकाकी व्यापार जिसमें एक ही व्यक्ति संगठन करता होता है एवं वही व्यापार का संचालन भी करता है। अगर जो भी लाभ हानि होता है उसके लिए उत्तरदायी भी वही व्यक्ति होता है। फॉर एग्जाम्पल, आप जिस कॉलोनी में रहते हैं, जहाँ पर रहते हैं, वहाँ पर आपने शॉप्स देखी होंगी, दुकानें देखी होंगी, तो उस दुकान पे आपने एक ही व्यक्ति को बैठे हुए देखा होगा, तो वह कौन सा व्यापार हो गया? एकाकी व्यापार। अगर दुकान खुल रही है, लाभ हो रहा है, तो भी उस व्यक्ति का प्रॉफिट हो, लाभ है। अगर दुकान नहीं खुल रही है, हानि हो रही है, तो भी उस व्यक्ति की हानि है। मतलब एकाकी व्यापार के अंतर्गत पूंजी लगाने वाला भी एक ही व्यक्ति है, लाभ हानि को वहन करने वाला भी एक ही व्यक्ति है और उसका संचालन करने वाला भी एक ही व्यक्ति है। अगर शॉप से संबंधित कोई निर्णय लेना है तो भी वही व्यक्ति लेता है। मीन्स जो व्यापार वह कर रहा है उसकी पूरी जिम्मेदारी किसके ऊपर है? उस मात्र एक ही व्यक्ति पर। इसीलिए इस व्यापार को कौन सा व्यापार कहा गया है? एकाकी व्यापार कहा गया है। अब एकाकी व्यापार की विशेषताएं हम समझ लेते हैं। एकाकी व्यापार की विशेषताओं में सबसे पहले स्वामित्व, एकाकी स्वामित्व। एकाकी का अर्थ तो समझ ही लिया आपने, एकाकी मतलब एक व्यक्ति और स्वामित्व किसका? सिर्फ उस एक व्यक्ति का। मीन्स जो भी शॉप चल रही है, जो भी दुकान चल रही है, उसमें उस व्यक्ति का ही स्वामित्व रहता है। उसमें कोई दूसरा व्यक्ति आके उसके निर्णय में दखलंदाजी नहीं कर सकता, उसे किसी प्रकार आ, से गाइड नहीं कर सकता, उसका लाभ या हानि भी उसी का रहता है और पूरे व्यापार का स्वामित्व मीन्स अधिकार भी उस व्यक्ति के हाथ में ही होता है। वह चाहे तो अपनी दुकान खोले, वह चाहे तो अपनी दुकान बंद करे, कोई और उसमें इंटरफेयर नहीं कर सकता। तो एकाकी व्यापार के अंतर्गत संपूर्ण व्यवसाय का स्वामित्व एक ही व्यक्ति का होता है, मीन्स संपूर्ण व्यवसाय का अधिकार एक ही व्यक्ति का होता है। सेकंड पॉइंट है हमारा असीमित दायित्व। असीमित दायित्व का मतलब क्या है? व्यवसाय करने वाला कौन है? एक ही व्यक्ति है। अतः व्यवसाय में होने वाली संपूर्ण हानि की पूर्ति भी कौन करेगा? वही एक, एक ही व्यक्ति करेगा। यदि किसी कारणवश व्यवसाय में लगाई हुई पूंजी से अधिक राशि की हानि हो जाती है तो अतिरिक्त हानि को पूरा करने के लिए उत्तरदायी किसका रहेगा? उस एक ही व्यापारी का रहेगा। मीन्स उसे अपनी निजी पूंजी के अतिरिक्त निजी पूंजी से भी अपनी उस दायित्व की पूर्ति करनी पड़ेगी। इसलिए हमने इसे क्या कहा है? असीमित दायित्व। मीन्स आपका दायित्व सिर्फ आपकी दुकान के उस रॉ मटेरियल या फिर जो भी प्रोडक्ट आप बेच रहे हैं वहीं तक नहीं है। आपका दायित्व कहाँ तक आ जाता है? उस हानि की पूर्ति के लिए आप अपने घर की संपत्तियों को भी बेचने के लिए तैयार रहेंगे। उस दायित्व को हम बोलते हैं असीमित दायित्व, क्योंकि संपूर्ण लाभ भी उसी का है और संपूर्ण हानि भी उसी की है। अतः एक व्यक्ति, अतः सरल शब्दों में बोलें तो एकाकी व्यापार का कैसा दायित्व होता है? असीमित दायित्व होता है। जो थर्ड पॉइंट है हमारा वह है लाभ और हानि का पूर्ण स्वामी। अब लाभ हानि जैसा कि हमने अर्थ में ही समझ लिया है, काम करने वाला, कार्य करने वाला एक ही व्यक्ति है। अगर वह अच्छे से कार्य कर रहा है, लाभ हो रहा है, तो लाभ का मालिक भी वही है। अगर वह अच्छे से काम नहीं कर रहा है या अगर उसने कोई जोखिम लेके कुछ दूसरा काम भी स्टार्ट कर दिया है या और भी किसी तरह से उसे हानि होती है, तो उस हानि का भी पूर्ण जवाबदार कौन होगा? वही व्यक्ति होगा। मीन्स एकाकी व्यापार के अंतर्गत संपूर्ण लाभ और संपूर्ण हानि का, हानि की जिम्मेदारी उस एक ही व्यक्ति पर रहेगी। फॉर एग्जाम्पल, अभी जो कोविड नाइन्टीन चल रहा है, आपने अपने आसपास की दुकानें तीन महीने तक बंद देखी होंगी। उसका स्वामी कौन है? एक ही व्यापारी है, एक ही व्यक्ति है। तो उसे कहीं ना कहीं उस तीन महीने की जो हानि होगी वो हानि कौन वहन करेगा? वही व्यक्ति वहन करेगा। तो कहीं ना कहीं एकाकी व्यापार के अंतर्गत आप अपनी हानियों को किसी दूसरे से नहीं बांट सकते, अपने लाभ को भी आप दूसरे से नहीं बांट सकते। दोनों की ही पूर्ण जवाबदारी, पूर्ण जिम्मेदारी, पूर्ण लाभ हानि का अधिकारी कौन होगा? एक वही व्यक्ति होगा जिसने व्यवसाय या व्यापार शुरू किया है।
फिर है सीमित क्षेत्र। अब इसका सीमित क्षेत्र किस तरह से है कि प्रत्येक व्यक्ति में कार्य करने की एक सीमा होती है, पूंजी लगाने की भी एक सीमा है उस व्यक्ति की, तथा प्रबंध करने की योग्यता भी कैसी है, सीमित है। अतः एकाकी व्यापारी जो होता है वह अपना व्यापार एक सीमा तक ही बढ़ा सकता है। वो सोचे कि मैं यहाँ कॉलोनी में बैठे बैठे बहुत आगे तक कहीं दूसरे शहर में भी दुकान खोल लूँ, कहीं दूसरी सिटी में खोल लूँ, कहीं और अलग ब्रांचेस डाल लूँ, तो ऐसा संभव नहीं है, क्योंकि कार्य करने वाला सिर्फ कौन है, वह एक व्यक्ति है जिसके पास में पूंजी भी सीमित है, प्रबंध की योग्यता भी सीमित है। अतः साझेदारी और अगर कंपनी में होता है तो उसमें एक से अधिक व्यक्ति होते हैं जो कहीं ना कहीं अपने व्यापार का क्षेत्र बढ़ा सकते हैं, क्योंकि उस व्यापार को देखने के लिए और भी साझेदार अवेलेबल होते हैं, परंतु एकाकी व्यापारी के लिए संभव नहीं होता। अतः अपवाद स्वरूप कभी-कभी बड़े व्यवसाय भी एकाकी व्यापारी द्वारा चलाए जाते हैं, परंतु बहुत अधिक नहीं। तो इसका क्षेत्र कैसा हो गया, सीमित हो गया। अब नेक्स्ट जो है हमारा व्यक्तिगत संपर्क, ये इसका एक लाभ हम बोल सकते हैं कि एकाकी व्यापारी के संपर्क कैसे होंगे, व्यक्तिगत मीन्स आपके दुकान पर अगर कोई आ रहा है तो बार-बार अगर वो आएगा तो आपका कैसा कस्टमर हो जाता है, वह रेगुलर कस्टमर हो जाता है, एक व्यक्तिगत संपर्क हो जाता है। वह अपनी डिमांड को, वह और क्या-क्या प्रोडक्ट चाहता है, तो उससे आप व्यक्तिगत संपर्क करके अपनी जो दुकान की कमियां हैं, अपनी जो प्रोडक्ट्स की कमियां हैं, आप जो बेच रहे हैं अगर उसमें कुछ कमियां हैं तो आप उससे डायरेक्टली फेस टू फेस बात करके फीडबैक लेके आप व्यक्तिगत संपर्क के द्वारा भी अपना बिजनेस क्या कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं और इसका आपको कहीं ना कहीं लाभ मिलता है। जहाँ पर कारीगर, जहाँ पर कर्मचारी कार्य करते हैं वहाँ पर व्यक्तिगत संपर्क जहाँ नहीं हो पाता वहाँ पर हमें अपने व्यवसाय की एक्चुअल पोजीशन भी पता नहीं चल पाती है। तो एकाकी व्यापार की विशेषता भी हम इसे कह सकते हैं और एक लाभ के रूप में भी ले सकते हैं कि एकाकी व्यापारी का व्यक्तिगत संपर्क होता है जिसके थ्रू वह अपने व्यवसाय को बढ़ा सकता है और अधिक से अधिक लाभ कमा सकता है। तो ये थी हमारी विशेषताएं। एकाकी व्यापार मीन्स एक व्यक्ति, एक व्यक्ति की पूंजी, एक व्यक्ति की निर्णय क्षमता, एक व्यक्ति का ही लाभ हानि, ये सब एक ही व्यक्ति का अधिकार क्षेत्र में आता है। ओके, धन्यवाद।